ओम श्री हनुमते नमः। आज आपके लिए गाइस Hanuman ji का रीडिंग लेकर आ रहे हैं कि हनुमान बाबा, Hanuman ji आपके लिए क्या गाइडेंस देते हैं, क्या संदेश बताना चाहते हैं। ये बहुत ही पावरफुल देवता है गाइस। बोला जाता है कि आप सच्चे मन से Hanuman ji से जो भी आप मांगते हैं वो मिलेगा। एक बार विश्वास रख के और आप करके देखिए, ज़रूर से ज़रूर आपकी विश पूरी होगी। आप Hanuman ji से जो भी मांगिए सच्चे मन से मांगिए। और आज की रीडिंग इसी पर आधारित है कि Hanuman ji आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। The Lovers, Ace of Pentacles, Six of Cups, the High Priestess, Seven of Cups. यहाँ पे गाइस आपके लिए आ रहा है Hanuman ji आपको ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि आपके जीवन में जो प्यार की कमी थी, जो लव की कमी थी, वो बहुत जल्दी पूरी होने वाली है। लव का मतलब यही नहीं होता है गाइस कि आपके जीवन साथी भी मिल सकते हैं, लेकिन हो सकता है आपके जीवन में जो प्यार की बहुत बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी, प्यार की कमी, लव की कमी, यानी आप हो सकता है कि आपके मदर फादर जो हैं वो बहुत आपको ध्यान ना देते हों। इधर से ये आ रहा है कि आपको पारिवारिक प्यार भी मिलेगा, फैमिली का सपोर्ट मिलेगा, सहयोग मिलेगा और साथ ही साथ आपके जीवन साथी भी किसी किसी के आने वाले हैं, क्योंकि लवर का कार्ड है गाइस। यहाँ पे आपके सोलमेट मिलने के भी चांसेस ज़्यादा हैं, यानी आपके लवर भी मिल सकते हैं, आपके जीवन साथी भी यहाँ पे आपके लिए आ सकते हैं आपके लाइफ में। और आपके मम्मी पापा का, आपके परिवार का सपोर्ट भी बहुत प्यार भरा रहेगा, बहुत ही अच्छा सहयोग आपके जीवन में आ रहा है। आपके लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिससे आपका जो कैरियर है वो बेटर हो रहा है। आपका कैरियर जो बुलंदियों को छूने वाला है गाइज। अगर आप कोई भी जॉब करते हैं तो उसमें आपको प्रमोशन मिल सकता है, या तो आपका जो पे है वो बढ़ सकता है। अगर किसी किसी को नौकरी नहीं है तो यहाँ पे नौकरी मिलने का भी चांसेस ज़्यादा है। आप अगर इंटरव्यू देते हैं तो आप उसमें ज़रूर से ज़रूर सक्सेस हो सकते हैं। यहाँ पर ये कार्ड, ये एनर्जी निकल के आ रही है कि आपकी लाइफ में हर तरफ से नई शुरुआत होने वाली है। Hanuman ji बोल रहे हैं कि आप केवल बशर्ते थोड़ा हार्ड वर्क करिए, मेहनत करिए, आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग हर क्षेत्र में होने वाली है, कैरियर में, प्यार में, और साथ ही साथ आपके जीवन भी जो है बहुत बहुत अच्छा जाने वाला है। यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स आया है गाइस, तो आपके घर में भी जो कोई भी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको परेशान कर रही थी, जो आपको कष्ट दे रही थी, आपको तकलीफ़ें दे रही थी, या फैमिली वाइज या आपके रिश्तेदार आपको परेशान कर रहे थे, या कुछ भी ऐसी तकलीफ़ें हैं जो आपको स्नेह नहीं मिल रहा था, प्यार नहीं मिल रहा था, अपने परिवार से, अपने रिश्तेदारों से आपको अपमान ही मिल रहा था, वो भी चीज़ें यहाँ पे ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही हैं और आपके लाइफ में उनका सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी फैमिली आपको बहुत बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाली है। यहाँ पर कप की एनर्जी है और आप यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि आप अपने सुख समृद्धि के लिए बहुत चीज़ करेंगे, यानी आप अपने गाड़ी भी खरीद सकते हैं, बंगला भी खरीद सकते हैं और कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, जिससे आपको तकलीफ़ हो रही थी, कोई भी ऐसी चीज़ें हैं वो दूर हो जाएंगी और आपके लाइफ में सुख समृद्धि आने वाला है, अबंडेंस आने वाला है, हनुमान जी बोल रहे हैं। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको हनुमान जी की ही आप आराधना करते हैं तो जो भी आपके लाइफ में थोड़ी बहुत तकलीफ़ें आ रही हैं गाइज यहाँ पे, तो वो दूर होती हुई दिखाई दे रही हैं। आपकी जितनी भी अच्छी चीज़ें हैं और भी अच्छी तरह से बढ़ती जाएंगी और आप बेनिफिट की तरफ चलते चले जाएंगे। यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि बहुत शुभ समय आपका चल रहा है, बहुत अच्छी चीज़ें चल रही हैं आपके लिए। अगर आप थोड़ा सा अपने को एक्टिव बनाते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, तो आप बहुत बहुत ज़्यादा आगे रहेंगे, चाहे वो पद के रूप में, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में, चाहे वो आप जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसमें आपको पदोन्नति मिलेगी, सक्सेस मिलेगा, सफलता मिलेगा। यहाँ पे हनुमान जी का बात हो रहा है गाइस, और यहाँ पर हाई प्रिस्टेस का कार्ड आया, तो यानी आपको स्वयं आशीर्वाद दे रहे हैं हनुमान जी आके, क्योंकि ये देवी का ही कार्ड माना जाता है और यहाँ पे हनुमान जी की बात हो रही है तो स्वयं हनुमान जी साक्षात यहाँ पर आपके सामने आपको मैसेज दे रहा हूँ कि तुम डरो नहीं, तुम हिम्मत मत हारो, तुम अपना काम करो, मैं तुमको आशीर्वाद देता हूँ। जिस काम को तुम छुओगे उसमें तुमको बहुत सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेगा। लेकिन ये है कि अपने काम से तुम पीछे मत हटो, अपना काम करो, हार्ड वर्क करो, तभी तुम्हारे लाइफ में जो चीज़ तुम चाह रहे हो वो मिलेगा। यहाँ पर यहाँ पर ये भी एनर्जी निकल के आ रही है गाइज कि आपको आ, कुछ तो ऐसी प्रॉब्लम है जो आप छुपा रहे हैं, या आपकी लाइफ में कुछ ऐसी बातें हैं, बोलते हैं ना, आप चाह रहे हैं कि आप स्पिरिचुअल बने, लेकिन कुछ ऐसा मिस्ट्रीरियस है, कुछ ऐसे रहस्य हैं जिसको आप छुपा रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे आपके लिए गाइडेंस आ रहा है कि अपने दिल की बात जो है, जो भी आपके मन में बात है, रहस्य है, वो किसी से कहिए, नहीं तो आप परेशान रहेंगे, चिंतित रहेंगे, तकलीफ़ में रहेंगे। इससे अच्छा है कोई भी बात, कोई भी रहस्य है, कोई भी आपके मन में ऐसी बात चल रही है जिससे आपको परेशानी हो रही है, चिंता हो रही है, टेंशन हो रहा है, तो आप किसी बहुत ख़ास व्यक्ति से बोलिए कि मुझे ऐसा प्रॉब्लम है या मुझे ऐसी तकलीफ़ें हैं, तो वो तकलीफ़ें आपकी कम हो जाएंगी गाइस। यहाँ पर ये दिया जा रहा है। हनुमान जी बोल रहे हैं अपने दिल की बात दिल में मत रखो, दूसरों से शेयर करो, तभी जाके आपको थोड़ा सा शांति मिलेगा, पेशेंस आएगा आपके लाइफ में और तभी आप कोई भी काम अच्छे से कर सकते हैं। सक्सेस। और ये दुर्गा माँ का कार्ड माना जाता है गाइस। और यहाँ पे साक्षात हनुमान जी की रीडिंग हो रही है। आप रीडिंग को देख सकते हैं, मैंने आपके सामने ही सफल किया। यानी फिर से हाई प्रीस्टेस के रूप में हनुमान जी और यहाँ दुर्गा माता के रूप में हनुमान जी आपके सामने आके बोल रहे हैं कि आपको सक्सेस और सफलता ज़रूर मिलेगी। बच्चे तुम अच्छे से काम करो, मन लगा के काम करो, तुमको इतना ज़्यादा मैं खुशियाँ दूंगा, इतना ज़्यादा सक्सेस दूंगा कि तुम समझ भी नहीं पाओगे कि ये तुम्हारे लाइफ में इतना सफलता सक्सेस कहाँ से आया। लेकिन तुम अपना हार्ड वर्क काम करना मत छोड़ो। देखिए इस कार्ड से ये पता चल रहा है कि कुछ लोग जो है ना गाइस, दो चीज़ों पे सवार हैं। यहाँ पे आपके लिए बाबा कह रहे हैं कि आप दो चीज़ों पे मत सवार होइए। अगर आप दो चीज़ों पे सवार होते हैं तो एक चीज़ बहुत बुरी तरह से ख़राब होती है। बल्कि आप सही डिसीजन लीजिए, सही चीज़ें आप करेंगे अपने लाइफ में और एक वक्त दो काम मत करिए। यहाँ पर ये बताया गया है, एक समय पर एक ही काम पर फोकस करिए, एक ही काम करिए, जो भी काम कर रहे हैं अपने लाइफ में। तो यहाँ पे अपने एक ही काम पे फोकस करेंगे, दो दो काम पे एक साथ फोकस मत करिए। एक चीज़ को अपने माइंड में रखिए, उसी पर योजना बनाइए, उसी पर चलिए, तभी जाके आपको सक्सेस मिलेगा। शेयरिंग, मैंने बोला ना आपके जीवन में कुछ ऐसी रहस्य की बातें हैं, कुछ ऐसी आप बातें आप छुपा रहे हैं जिसके कारण आपको कष्ट हो रहा है गाइस। शेयरिंग का कार्ड आ गया। इसके लिए देखिए reading hundred and ten percent सही होता है गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं आप, शेयरिंग का कार्ड आया। आप अपने दिल की बात दूसरे से शेयर करिए, दूसरे से कहिए। आपको नहीं समझ में आता है तो कोई बहुत ही गुरु आपके हों या बड़े हों, उनसे आप राय लीजिए। शेयर करेंगे तभी आपका तकलीफ दूर होगा, तभी आपको सक्सेस मिलेगा। यहाँ पर कोई भी अपने दिल की बात हो किसी विश्वसनीय इंसान से कहेंगे तो आपका बहुत बहुत अच्छा जाने वाला है यह समय। यहाँ पे इनोसेंस का कार्ड आया गाइस, तो इनोसेंस का कार्ड ये बताता है कि आप बहुत ही मासूम हैं, बहुत ही सच्चे इंसान हैं और ईश्वर उसी का हेल्प करता है जो सच्चे दिल वाला रहता है, सच्चे मन का रहता है।
थोड़ा ईश्वर परीक्षा लेते हैं, कोई भी काम थोड़ा देरी से करते हैं, लेकिन करते ज़रूर हैं गाइज़ यहाँ पे। तो यहाँ पे आपके लिए गाइडेंस आया कि अपना मासूमियत, सच्चापन बना के रखो, तभी जाके तुम बहुत बहुत आगे जाने वाले हो। एक कार्ड और लेंगे गाइस, देखते हैं क्या आ रहा है। न्यू विज़न, मैंने बोला ना कि अपना अपना विजन जो है, अपना जो नज़रिया है वो बदलिए, मन की बातें मन में मत रखिए। अगर न्यू विज़न अपना रखते हैं, अपने को गाइस की अपना विज़न जो है, अपनी दृष्टि है ना, अपने कार्यों पे लगाइए, एक कार्यों पे लगाइए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये Hanuman ji ने आपको गाइडेंस दिया कि एक काम पर ध्यान दो। यहाँ पर भी यही बात आपको Hanuman ji कहना चाह रहे हैं कि जो भी काम अपने हाथ में ले रहे हो, एक ही काम पर फोकस करो, एक ही काम करो, अपनी दृष्टि एकदम एकाग्र करके काम करोगे और बहुत ही सोच समझ कर कोई भी काम करोगे तो उसमें आपको बहुत बहुत बड़ी सक्सेस और सफलता मिलेगी और आपके लाइफ में बहुत बहुत ज़्यादा अबंडेंस, सुख समृद्धि और आपका बहुत बहुत ज़्यादा जो सच्चापन है, अच्छापन है, Hanuman ji को बहुत ही प्यारा है और वो आपको बहुत ही ज़्यादा ब्लेस कर रहे हैं, सक्सेस दे रहे हैं आशीर्वाद के रूप में। अगर ये फाइल आपको अच्छी लगती है तो लाइक कर सकते हैं, subscribe कर सकते हैं। Thank you everyone. अगर आप अपना tarot reading दिखाना चाहते हैं या हस्तरेखा दिखाना चाहते हैं गाइस, तो आप मेरे टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you.